जब जब इंडिया और पाकिस्तान का मैच होता है तो बहुत ही बड़ी बहुत ही बड़ी तदाद में भीड़ोती है और क्या गजब का मैच होता है क्या जोस जुरून की साथ लोग मैच देखने आते हैं तो जैसे कि आपने देखा है कि वर्ल्ड कप में इतने सारे मैचेस हो रहा है पर ये इंडिया और पाकिस्तान का मैच बहुत ही एहम हो जाता है जब दोनों टीमें आपस में भीड़ेंगी 14 टूर को अहमदाबाद में नरंद्रमोधी क्रिकेट इस्टेडियम में तो क्या ही व कि इंडिया का रिक़ॉर्ड ओडियाई में पाकिस्तान के खिलाब वर्ल कप में बहुत ही अच्छा है और संधार है हालाकि कुछ सालों में हम यह देख सकते हैं कि हाँ पाकिस्तान की टीमी टी त्वेंटी में आप आए से ओड़ा बहतर करते नहीं है क्योंकि टी से ओडु प्रिज्वान और बाबर और इफ्तिकार को मीडिल लॉटर में देखा है तो इनके अलबा कोई भी उनका बलेबाद उतना खास परफार्मेंस नहीं दे रहा है और पाकिस्तान का बाणना है कि उनकी स्ट्रेंथ बॉलिंग है पर बीते कुछ दिनों से आप देख सकते कि नसीम सा के इंजरी के बाद पाकिस्तान की टीम थोड़ा लड़ खड़ा सी गई है किसी का मतलब उतना बॉलिंग में रिदम रहा नहीं है जैसे कि साइन्स आफ रिदी भी नई बोल से कुछ कर नहीं पा रहा है तो बिते कुछ दिनों से पाकिस्तान की बोलिंग से लेके बैटिंग तक सब श्ट्रगल कर रही है ये ख़वर निकल के सामने आ रही है कि टीम इंडिया की जर्सी को लेके तो बीसीस आई ने अपना क्लियर कर दिया कि नहीं बाई नहीं होने वाला है क्योंकि यह जो टीम इंडिया की बागवे कलर की जर्सी में खेलते हुए नहीं आएगी और आपको जितने भी सारे न्यूज मिल रहे हैं ये सोशल मीडिया पर की टीम इंडिया भागवे कलर की जर्सी में खेलते हैं जराएगी तो ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि टीम इंडिया के पास खुद अल्रेडी एक जर्सी है ब्लू कलर की तो जिसको आईडिडा से स्पॉ कॉंसर्ट भी करता है तो टीम इंडिया भागवे कलर की जर्सी में खेलेगा तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला है क्योंकि ये तमाम सोशल मीडिया पर फेक नीज ऐसे हमेसा फैलते रहती है ये कोई नया नहीं है तो देखा जाए तो पीछे पिछले वर्ड कप में आप देख आप